Hello students, स्वागत है आप सब लोगों का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है physics world. तो आज लोग हम लोग इस चैप्टर को, जो चैप्टर नंबर हमारा 11 है RBSE राजस्थान बोर्ड का जो चैप्टर नंबर 11 है उसके very very most important questions लेके आए हैं। आप लोग ये देख लीजिए, आप लोग ये दो पेज के जो क्वेश्चंस मैंने बना के दिए हैं, अगर ये आप लोगों ने पढ़ लिए तो ये चैप्टर में से आपके पूरे में से पूरे मार्क्स आ जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग जो चैप्टर नंबर हमारा जो है ग्यारहवा चैप्टर, चैप्टर नंबर 11, जिसमें है ऑप्टिक्स मीन्स kiran prakasiki, ray optics जो है उसके जो इम्पोर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता रहा हूं। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और इसी हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर, physics world के चैनल के ऊपर ही आपको पूरे कोर्स के 17 के 17 चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस Chapter Wise मिलेंगे। तो चलिए बच्चों आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो के अंदर जो चैप्टर नंबर 11 है उसके अंदर ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है Board Exam के लिए, चैप्टर नंबर 11 kiran prakasiki ray optics के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर तीन क्वेश्चन मैंने तीन डेरिवेशन यहाँ पे लिखे हैं। पहला है प्रिज्म द्वारा अपवर्तन, जिसमें आपको सिद्ध करना है refraction by prism mu is equal to sine A plus del M upon two upon sine A upon two, ये आपको प्रूव करना है। और ये मेरी गारंटी है, ये फर्स्ट नंबर वाला क्वेश्चन 99.99% यही क्वेश्चन 4 नंबर के अंदर बोर्ड के अंदर, राजस्थान बोर्ड के अंदर physics के अंदर इस बार आएगा, कंफर्म है ये प्रिज्म वाला। सेकंड क्वेश्चन है लेंस मेकर सूत्र, जिसका ये फॉर्मूला दिया गया है, इसको भी आपको प्रूव करना है, इसको भी आप करके जाएं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आप इसको करके जाएं। थर्ड है संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कंपाउंड माइक्रोस्कोप, इसका कंप्लीट जो है बनावट, किरण चित्र, आवर्धन का सूत्र, derivation, construction, ray diagram, derivation of magnification और इसका जो नीट एंड क्लीन डायग्राम है वो आपको तैयार करके जाना है। ये भी बच्चों वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी को ही कहते हैं यौगिक सूक्ष्मदर्शी। मीन्स चैप्टर नंबर 11 के अंदर आपको दो डेरिवेशन कंफर्म करके जाने हैं, एक प्रिज्म वाला डेरिवेशन और एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी वाला डेरिवेशन, यानी प्रिज्म वाला डेरिवेशन, एक कंपाउंड माइक्रोस्कोप कंप्लीट। 100% 4 नंबर का क्वेश्चन छपेगा बच्चों RBSE बोर्ड, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड physics के अंदर क्लास 12th के अंदर। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसके अलावा यहाँ पर 4 डेरिवेशन और दिए गए हैं, दो दूरदर्शी है हमारे कोर्स में, अपवर्ती दूरदर्शी और परावर्ती दूरदर्शी, रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप और रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, इनकी भी कंप्लीट डिटेल आप लोग एक बार देख के जाएं। फिर सरल सूक्ष्मदर्शी, सिंपल माइक्रोस्कोप या आवर्धन ग्लास भी बोलते हैं इसको। फिर है लेंस सूत्र, लेंस समीकरण और पतले लेंसों का संयोजन। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है बच्चों, लेकिन आप फिर भी इनको पढ़ के जाएं। ये 7 डेरिवेशन अगर आपने इस चैप्टर से कर लिए तो आपके 4 नंबर का एक क्वेश्चन 100% आएगा, जिसमें मेरी गारंटी है फर्स्ट वाला या थर्ड वाला ये जो दिया गया है प्रिज्म और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी, ये ही आएगा इनमें से। तो आप लोग करें सारे के सारे, लेकिन इन दो को स्पेशल देख के जाएं। चलिए अब मैं आपको इसी चैप्टर के वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस बता देता हूँ।
कि कौन से इंपॉर्टेंट बनते हैं। एक प्रश्न है, प्रकाशिक तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है, on which principle optical fibre works. तो इसका आंसर होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ये क्वेश्चन बोर्ड में आ सकता है, इंपॉर्टेंट है। फिर परावर्तिक दूरदर्शी और अपवर्ती दूरदर्शी से श्रेष्ठ क्यों है, या अपवर्ती दूरदर्शी की कमियां क्या है, दोनों का आंसर सेम ही है। Reflecting telescope is better than refracting telescope, या ड्रॉबैक्स लिखनी है आपको रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप की। तो इसके अंदर वही है, अगर हम आप लोगों को मैंने क्लास में पढ़ा रखा है, गोलीय विपतन नहीं होता है, स्फेरिकल एब्रेशन नहीं होता है और वर्ण विपतन नहीं होता है, मीन्स क्रोमेटिक जो एब्रेशन होता है वो नहीं होता है। तो जो आंसर्स जो है वो भी मैं धीरे धीरे इनके अपलोड कर दूंगा पूरे चैप्टर्स के वीडियो। फिलहाल हम इस वीडियो के अंदर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और बता देता हूँ। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर इसी चैप्टर के अंदर पढ़ना है लेंस की क्षमता, पावर ऑफ लेंस। उसमें क्या पढ़ना है आपको, परिभाषा, मात्रक, एक डायोप्टर की परिभाषा और एक कोई छोटा सा न्यूमेरिकल इसके ऊपर, यानी पावर ऑफ लेंस पर डेफिनेशन, यूनिट, डायोप्टर होती है उसकी यूनिट, एक डायोप्टर की डेफिनेशन और कोई शॉर्ट न्यूमेरिकल यहाँ पे देख लीजिए आप लोग। दो न्यूमेरिकल मैंने दिए हैं, जैसे कोई आपको फोकस दूरी दे दी और लेंस की क्षमता पूछी है, तो आप लोग ध्यान रखें उत्तल के लिए पॉजिटिव होती है, अवतल के लिए नेगेटिव होती है, कॉनकेव के लिए नेगेटिव, कॉन्वेक्स के लिए पॉजिटिव, पी बराबर वन अपॉन एफ फॉर्मूला लग के ये दो न्यूमेरिकल हो जाएंगे। इस टाइप का एक छोटा सा क्वेश्चन आएगा। फिर और हेडिंग होगी प्रकाश का विक्षेपण, वर्ण विक्षेपण, डिस्पर्सन ऑफ लाइट, इसमें आपको पढ़ना है डायग्राम प्लस डेफिनेशन। फिर चैप्टर के पीछे अगर वेरी शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट की बात करें बच्चों, जो बोर्ड की जो बुक है ऑफिशियल, उसमें क्वेश्चन नंबर आठ, तेरह, चौदह, दो, छः, सात सब वन वर्ड है, आप इनको जरूर करके जाएं। लघुत्तरात्मक शॉर्ट क्वेश्चन है छः, सात, नौ और ऐसे टाइप के क्वेश्चन हो गए तीन, पाँच, छः, सात, आठ। और वैसे आप टेंशन मत लेना, ये सारे के सारे क्वेश्चन वही है जो मैंने ऊपर लिखे हैं, ठीक है। वो तो उसकी कंप्लीट भाषा किस हिसाब से देता है उसके लिए। और जो न्यूमेरिकल्स जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में वो ये है, चैप्टर के पीछे वाले क्वेश्चन नंबर पाँच, सात, नौ, दस और एग्जाम्पल उदाहरण है ग्यारह पॉइंट चौबीस, ग्यारह पॉइंट उन्नीस, ग्यारह पॉइंट सात और ग्यारह पॉइंट पंद्रह। ये आप लोग करके जाएं, इस चैप्टर के अंदर कंफर्म आ जाएगा आपका, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। और सबसे जो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के अंदर वो मैंने आपको बता दिया, प्रिज्म द्वारा अपवर्तन, रिफ्रैक्शन बाय प्रिज्म का डेरिवेशन और संयुक्त सूक्ष्मदर्शी कंपाउंड माइक्रोस्कोप, ये आएंगे ही आएंगे। अब अगर आप गलती गलती करते हो तो ये आपकी जिम्मेदारी है बच्चों। इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको सत्रह के सत्रह चैप्टर के chapter wise very most important question Rajasthan board के मिल रहे हैं फिजिक्स के क्लास ट्वेल्थ के। और अभी अभी अपडेट आया है कि पंद्रह मई के बाद में आप लोगों के बोर्ड के एग्जाम होंगे और आपके जो तीस नंबर प्रैक्टिकल के हैं उसमें से पंद्रह नंबर जो है वो आपके फाइल के जो रिकॉर्ड के हैं उसके होंगे। ये अभी नया अपडेट आया है, तो आप एक बार फिर से देख लीजिए इस चैप्टर के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको वीडियो को पॉज कर करके लिखते रहिए, जिस पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगाया हुआ है वो आप देख लेना, अब आप समझदार हैं, ठीक है। और ये क्वेश्चंस आप लोगों को देख लेना एक बार सारे, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। और ये जो निबंधात्मक ऐसे टाइप जो क्वेश्चन है चैप्टर के पीछे वाले वही है जो मैंने ऊपर आपको जो डेरिवेशन बताए हैं ना वही वाले हैं। तो अब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर कीजिए और अब जल्दी से नेक्स्ट वीडियो पे आप लोग देखिए, आपको सारे चैप्टर्स के यहाँ पर वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल रहे हैं, ठीक है। चलिए, thank you very much.